नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना डॉक्टर Suresh Parihar। आज बात करेंगे कि बहुत सारे लोग हैं जिनके माइंड में ऐसी थॉट्स आते रहते हैं कि कहीं मुझे कैंसर तो नहीं हो जाएगा, या फिर कहीं मेरे कोई हार्ट की कोई दिक्कत तो नहीं हो जाएगी, या मुझे कोई बड़ी बीमारी तो नहीं है। तो इसका क्या कारण है, इसकी कारण का कैसे निवारण है, हम दोनों बात डिस्कस करेंगे। लेकिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, उस लाइन को आप याद रखना, ये लाइन बाद में भी काम आएगी और इस वीडियो को पूरा देखना। ये लाइन ये है कि आप और आपकी जो सोच है, इन दोनों में फर्क होता है और इस फर्क को आप महसूस करिए। दोस्तों, इस पूरी समस्या के अंदर दिक्कत क्या आ जाती है कि आप जो खुद हो और आपकी जो सोच है, जो सोच भले इस बात की आए कि कहीं मेरे को कोई हार्ट की प्रॉब्लम ना हो गई हो, या फिर इस बात की सोच आए कि कहीं मुझे कोई कैंसर तो नहीं हो गया है। और ये जो सोच है, इस सोच को जब आप अपने से जोड़ लेते हो, जिसको हम साइंटिफिक भाषा में बोलते हैं कि आपकी उस सोच के साथ में कंडीशनिंग हो गई है। जैसे ही आप कोई ऐसा लक्षण महसूस करते हो, जैसे सीने में किसी भी वजह से, जैसे आपको थोड़ी एसिडिटी हो गई है और जब भी दर्द होता है सीने में, तो वो दर्द आपके माइंड के अंदर इस थॉट्स को पैदा कर देता है, कहीं मुझे हार्ट की प्रॉब्लम तो नहीं हो गई है। क्योंकि आपकी जो सोच है, उस सोच ने आपके साथ में एक बहुत ज्यादा जुड़ाव पैदा कर दिया है। तो आपको इस बात को बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा कि आपके माइंड के अंदर आने वाली जो सोच है और आप खुद है, दोनों में अंतर है। कैसे अंतर है कि माइंड में ये सोच आ रही है कि कहीं मुझे हार्ट अटैक तो नहीं आ जाएगा, माइंड में ये सोच आ रही है कि कहीं मुझे कैंसर तो नहीं हो जाएगा, माइंड में सोच आ रही है। और दोस्तों, सोच जो है, विचार जो है, उस विचार जो है वो जब तक वो विचार हाथों को नहीं चलाता तब तक कुछ भी नहीं हो जाता। आप ये सोच लो कि मेरे पास एक बहुत बड़ा महल हो, जब तक आप हाथ नहीं चलाओगे महल नहीं बनेगा। आप ये सोच लो कि मैं इस देश का प्रधानमंत्री बन जाऊं, केवल सोचने मात्र से कुछ भी नहीं होता। आपका जो माइंड है उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट काम है कि वो रक्षा करता है आपकी, वो समस्याओं से लड़ता है, वो सावधानियां बरतता है, आपकी सुरक्षा करता है। इस वजह से माइंड को सोचना पड़ता है, वो आगे का सोचता है, ये उसकी एक रिहर्सल है। जैसे हमारे जो, जो, जो हमारे जवान होते हैं, वो जब युद्ध नहीं होता तब भी वो रिहर्सल करते हैं, तब भी वो गोलियों चलाने की प्रैक्टिस करते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि युद्ध हो गया है, इसका मतलब ये है कि रिहर्सल है उसकी। तो आपके माइंड में कोई भी जो सोच आए, विचार आए, उसको अपने से अलग रखिए, उसको सिर्फ ये मानिए ये सोच है, ये विचार है, इसको आने दो और इसको जाने दो। और नॉर्मल जो नेचुरल माइंड है वो किसी भी प्रकार का कुछ भी सोच सकता है, जरूरी नहीं है वो हकीकत के अंदर ही हो।
तो अगर आप इस मेरी पूरी बात को बहुत ही ध्यान से सुनोगे तो उम्मीद करता हूं कि आपका ये जो illnessphobia है इस एक लाइन से बहुत अच्छे से कंट्रोल हो जाएगा। और अगर आपको मानसिक समस्याओं के समाधान के लिए एक पूरा वर्कशॉप चाहिए जो कि CBT थेरेपी का है, जो बहुत सारी जो समस्याएं हैं डिप्रेशन, एंजाइटी, ओसीडी, फोबिया उसको ठीक करती है, तो इसी वीडियो के साथ में उसका लिंक है, आप वहां पर जाएं और हमारी जो CBT थेरेपी का जो कोर्स आपके लिए हमने डिजाइन किया है उसका बेनिफिट लें। आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो अगर आपको अच्छा लगा, अपनी बातों को मुझे कमेंट करें, मैं सभी के कमेंट पढ़ूंगा और उसके हिसाब से आगे भी आपके लिए वीडियो लाऊंगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।